ईडी के छह समन्स के बाद और मुंबई न्यायपालिका, देश की सर्वोच्च न्यायपालिका सभी जगह पर किसी भी प्रकार का रिलीफ न मिलने के कारण आखिर मजबूरन पूर्व गृह मंत्री जी को ईडी के सामने जाना पड़ा। अब ये महाराष्ट्र के तीनों दल और पूरी सरकार उनका बचाव किस कारण कर रही थी कि क्या कहीं अनिल देशमुख जी से मुख से महीने के 100 करोड़ रुपए की वसूली के कौन-कौन साझेदार हैं, कौन से नेता को कितने पैसे मिलते थे, क्या यह जानकारी देश और लोगों के सामने न आए, इस कारण पूरी की पूरी सरकार उन्हें बचा रही थी? क्या कारण था? एक साधारण सा पुलिस अफसर, उसके गाड़ी में पैसे गिनने की मशीन मिलती है। महाराष्ट्र की विधानसभा 3 दिन भंग होती है, उसके बाद भी मुख्यमंत्री उसका पक्ष रखते हैं। ये सारी बातें स्पष्ट रूप से यह दर्शाती है कि केवल अनिल देशमुख जी नहीं, अनिल देशमुख जी के मुख से तीनों दलों के कौन से बड़े-बड़े नेता हैं जिनको ये 100 करोड़ वसूली का हफ्ता जाता था, वे भी नाम अब सामने आएंगे।